हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मैं आपका भाई एक बार फिर हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to apply for US visa. जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी सारे लोग यूएस जाना चाहते हैं। पर्पस कुछ भी हो सकता है, घूमने के लिए या स्टडी पर्पस से या कोई बिजनेस वर्क से, बट यूएस जाने के लिए आपको एक US visa की जरूरत पड़ती है। और आज हम इस वीडियो में उसी US visa के ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपको क्या करना है, इनका एक D S one sixty form आपको फिल करना पड़ेगा। बाकी का काम आपको ऑफलाइन एम्बेसी में जाके ही करना पड़ेगा। और यूएस एम्बेसी India में चेन्नई, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, इन जगहों पर हैं। आप इनमें से कोई भी एक लोकेशन जो आपके नियरेस्ट है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो बातें बोलना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, तभी आपको ये पूरी प्रोसेस समझ में आएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको इस पेज पर आ जाना है। इस पेज का डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से इजीली आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर India सेलेक्ट कर लेंगे और India में भी चेन्नई, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई, न्यू दिल्ली, आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं आपके नियरेस्ट लोकेशन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हम एग्जांपल के लिए न्यू दिल्ली देख लेते हैं। Then friends, आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको स्टार्ट एन एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। Then friends, आपके पास ये पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर इन्होंने एक फ्रॉड नोटिस दे रखा है, आप इसको सिंपली पढ़ के I agree पे क्लिक कर देंगे। एंड I agree पे क्लिक करने के बाद अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑलरेडी आपको एक एप्लीकेशन आईडी मिल चुकी है। अब आपको यहाँ पर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल हम सबसे ऊपर वाला ही देख लेते हैं, what is the given name of your mother's mother, मतलब आपके नानी का नाम ये पूछ रहे हैं, तो हम यहाँ पर नाम फिल कर देंगे। नेम फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके पास ये पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको सरनेम फिल कर देना है। सरनेम फिल करने के बाद आपको यहाँ पर अपना नेम फिल कर देना है and full name in native alphabet, ये ऑप्शनल है, अगर आपको फिल करना है तो कर दीजिए, अदरवाइज आप यहाँ पर डज not apply पे क्लिक कर देंगे। Then आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इनके आपको आंसर दे देने अकॉर्डिंगली। जैसे यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं have you ever use the other name, तो अगर आपने कोई और नेम यूज किया है तो आप यस, अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ही आपसे पूछ रहे हैं do you have a telecode that represent your name, अगर आपके पास ऐसा कुछ है तो आप यस, अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपसे आपका सेक्स पूछेंगे तो आपको सेक्स अपना फिल कर देना है। Then friends आपसे आपका ये मैरिटल स्टेटस पूछ रहे हैं तो आपको अपना मैरिटल स्टेटस अकॉर्डिंगली फिल कर देना है। फिर आपसे ये आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछ रहे हैं तो चलिए आप जल्दी से डेट ऑफ फिल कर लीजिए। उसके बाद आपको अपना सिटी फिल कर देना है। सिटी फिल करने के बाद आपको अपना स्टेट फिल करना है, ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको फिल करना है तो कीजिए, अदरवाइज आप डज not apply पे क्लिक कर सकते हैं। Then friends आपको यहाँ पर अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, तो हम यहाँ पर India सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको बैक, गेटिंग स्टार्टेड, सेव और नेक्स्ट पर्सनल टू, ये तीन ऑप्शन आपको हर पेज पर मिलेंगे। तो आपको हर पेज पर इंफॉर्मेशन फिल कर लेने के बाद सबसे पहले सेव पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद आपके पास ये पेज ओपन होकर आ जाएगा।
यहाँ पर आपको कंटिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। एंड कंटिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके पास नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको फिर से अपना कंट्री सेलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर India सेलेक्ट कर लेते हैं। Then आपसे फिर ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इनके आपको अकॉर्डिंगली आंसर फिल कर देने हैं क्वेश्चन रीड करने के बाद। तो हम यहाँ पर नो फिल करेंगे दोनों में, आप अपने अकॉर्डिंगली इनके आंसर फिल कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स एक बात मैं आपको और बता दूं, अगर इस फॉर्म में कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है इंग्लिश में, तो अगर आपको हिंदी में वो पढ़नी है तो आप थोड़ी देर के लिए उस जगह पर माउस होवर करेंगे तो आपको वही चीज़ हिंदी में भी लिखकर आ जाएगी। अब हम बात करते हैं आगे की, तो यहाँ पर आपको नेशनल आइडेंटिफिकेशन नंबर फिल करना है। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप डज नॉट अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। सेम यहाँ पर यूएस सोशल सिक्योरिटी नंबर, यहाँ पर भी हम डज नॉट अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। अगर आपके पास है तो आप फिल कर देंगे। Then US tax payer ID number, अगर ये भी आपके पास है तो आप फिल कर देंगे, अदरवाइज डज नॉट अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद कंटिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देंगे। Then फिर से आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब फ्रेंड आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपका पर्पस पूछेगा, purpose of trip to the US। तो यहाँ पर आप अपना पर्पस सेलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए अदर सेलेक्ट कर रहे हैं। अगर आपका इनमें से कोई पर्पस है तो आप वो सेलेक्ट कर लेंगे। Then आपसे पूछ रहे हैं have you made specific travel plans. अगर आप यहाँ पर यस पे सेलेक्ट करेंगे तो आपको कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी, अदरवाइज अगर आप नो पे सेलेक्ट करेंगे तो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल नहीं करनी पड़ेगी। उसके बाद फ्रेंड्स आपसे पूछ रहे हैं इंटेंडेड डेट ऑफ अराइवल, मतलब आप यूएस कब पहुंचेंगे उसकी इंटेंडेड डेट, अप्रोक्स डेट आपको फिल करनी है। तो चलो हम डेट फिल कर लेते हैं। Then आपसे ये intended length of stay in US, मतलब आप कितने दिनों या कितने साल के लिए वहां पर रुकेंगे वो आपको फिल कर लेना है। तो यहाँ पर हम एग्जांपल के लिए वन ईयर का देख लेते हैं। Then आपसे ये एड्रेस पूछेंगे कि आप यूएस में किस जगह पर रुकेंगे, तो यहाँ पर आपको अपना एड्रेस फिल कर देना है। एड्रेस में आपको स्ट्रीट, सिटी, स्टेट और जिप कोड, ये ऑप्शनल है। जिप कोड अगर आपको पता है तो आप फिल करेंगे, अदरवाइज इसको छोड़ देंगे। Then आपसे ये पूछ रहे हैं person paying for your trip, आपके जो ट्रिप का कॉस्ट रहने वाला है वो कौन पे करेगा, तो यहाँ पर आप अकॉर्डिंगली सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर सेल्फ सेलेक्ट कर लूंगा क्योंकि मैं अपनी ट्रिप का कॉस्ट खुद पे करूंगा। Then यहाँ पर आपको फिर से सेव पे क्लिक कर लेना है and then continue application and उसके बाद आपको वापस नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। Then friends आपके पास नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर ही आपसे पूछ रहे हैं पर्सन ट्रेवलिंग विद you, अगर आपके साथ कोई और पर्सन ट्रेवल कर रहा है तो आप यहाँ पर यह सेलेक्ट कर लेंगे, अदरवाइज नो पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है, then continue application and then next. इतना करने के बाद आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहे होंगे जिनके आंसर आपको अपने अकॉर्डिंगली फिल कर देने हैं। जैसे आपसे पूछ रहे हैं have you ever been in the US, मतलब आप कभी पहले भी यूएस गए हैं, अगर हाँ तो यस, अदरवाइज नो। ऐसे ये सारे ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेने हैं एंड ये सारे क्वेश्चन के आंसर करने के बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है and then continue application and उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर ही आपसे अपना एड्रेस पूछेंगे। एड्रेस में सबसे पहले आपको अपना स्ट्रीट फिल कर देना है, then आपको अपना सिटी फिल कर देना है, then state, ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं फिल करना है तो डज नॉट अप्लाई पे क्लिक कर देंगे एंड पोस्टल कोड भी ऑप्शनल है, अगर आपको फिल करना है तो आप कर दीजिए, अदरवाइज डज नॉट अप्लाई पे क्लिक कर देंगे।
देन फ्रेंड्स यहाँ पर फिर से आपको अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। हम यहाँ पर फिर से India सेलेक्ट कर लेंगे। देन आपसे पूछ रहे हैं is your mailing address the same as your home address अगर हाँ तो यस अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर यस पे सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमारा मेलिंग एड्रेस और होम एड्रेस सेम है। फिर फ्रेंड्स आपसे ये फोन नंबर पूछ रहे हैं आपका तो यहाँ पर आपको अपना फोन नंबर फिल कर देना है। देन यहाँ पर सेकेंडरी फोन नंबर और वर्क फोन नंबर आपसे पूछ रहे हैं। अगर आपको फिल करना है तो कर दीजिए अदरवाइज डज नॉट अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। देन फ्रेंड्स आपसे पूछ रहे हैं have you used any other phone number in the last five years अगर आपने लास्ट पांच साल में कोई और फोन नंबर यूज किया है तो आप यस अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर नो पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना ईमेल एड्रेस फिल कर देना है। एंड ईमेल फिल करने के बाद आपसे ये पूछ रहे हैं have you used any other email address in last five years अगर आपने किया है तो यस अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे। देन फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बारे में पूछ रहे हैं आपसे। अगर आपके पास कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर इंस्टाग्राम फिल कर लेते हैं। उसके बाद आपको सोशल मीडिया आइडेंटिफायर यहाँ पर फिल कर देना है। हमारे केस में हम अपना इंस्टाग्राम यूजर नेम फिल कर देंगे। देन फ्रेंड्स आपसे पूछ रहे हैं do you wish to provide information about your presence on any other website और application you have used within the last five years to create और शेयर कंटेंट आप इसका आंसर अपने अकॉर्डिंगली फिल कर देंगे। मैं यहाँ पर नो आंसर फिल कर दूंगा। इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। देन कंटिन्यू एप्लीकेशन एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके पास पासपोर्ट इन्फॉर्मेशन का पेज ओपन होकर आ जाता है। यहाँ पर ही आपसे पासपोर्ट इन्फॉर्मेशन मांगेंगे। सबसे पहले आपको अपना पासपोर्ट टाइप सेलेक्ट कर लेना है, regular, official, diplomatic, etcetera etcetera. तो यहाँ पर मोस्टली पीपुल्स के पास तो रेगुलर पासपोर्ट रहता है, तो हम यहाँ पर रेगुलर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ये आपसे पासपोर्ट डॉक्यूमेंट नंबर पूछ रहे हैं आपका, तो आप अपना पासपोर्ट डॉक्यूमेंट नंबर फिल कर देंगे। देन फ्रेंड्स आपसे पासपोर्ट बुक नंबर पूछ रहे हैं और आपके पास आपका पासपोर्ट बुक नंबर है तो आप यहाँ पर फिल कर देंगे, अदरवाइज डज नॉट अप्लाई पर क्लिक कर देंगे। देन आपसे पूछ रहे हैं आपका पासपोर्ट किस कंट्री ने इशू किया है, तो यहाँ पर हमारे केस में India ऑलरेडी फिल हो रखा है। अगर आपको कोई और कंट्री फिल करना है तो आप यहाँ से वो कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपसे ये सिटी पूछ रहे हैं जिस सिटी से आपका पासपोर्ट इशू हुआ था, तो आपको वो सिटी यहाँ पर फिल कर देना है। देन आपसे ये पूछ रहे हैं स्टेट, जिस स्टेट से आपका पासपोर्ट इशू हुआ था, तो हम यहाँ पर स्टेट फिल कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको इशुएंस डेट फिल कर देना है, जिस डेट पे आपका पासपोर्ट इशू हुआ था उस डेट को आप यहाँ पर फिल कर देंगे। देन आपका एक्सपायरेशन डेट, आपका पासपोर्ट कब एक्सपायर होगा वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। अगर आपका नो एक्सपायरेशन पासपोर्ट है तो यहाँ पर आप नो एक्सपायरेशन पे चेक कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपसे ये पूछ रहे हैं have you ever lost a passport और हैंड वन स्टोलन, मतलब आपका पासपोर्ट कभी चोरी या खो गया है तो आप यहाँ पर यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे। एंड फ्रेंड्स उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है, देन कंटिन्यू एप्लीकेशन एंड उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपसे ये यूएस कॉन्टैक्ट के बारे में पूछेंगे कि यूएस आप किस पर्सन से या किस ऑर्गेनाइजेशन से मिलने जा रहे हैं। अगर यहाँ पर आप किसी पर्सन से मिलने जा रहे हैं तो आप यहाँ पर वो फिल कर देंगे, उसका सरनेम और गिवन नेम। अदरवाइज अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन से मिलने जा रहे हैं तो यहाँ पर आप उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम फिल कर देंगे। तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए ऑर्गेनाइजेशन का नाम फिल कर देते हैं और पर्सन के नाम में हम डू नॉट नो पर क्लिक कर देंगे। ऑर्गेनाइजेशन का नाम फिल करने के बाद आपको उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ आपका क्या रिलेशन है वो भी फिल कर देना है। तो हम यहाँ पर अदर सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके केस में इनमें से कुछ एप्लीकेबल है तो यहाँ पर आप वो सेलेक्ट कर लेंगे। देन फ्रेंड्स आपको सेव पर क्लिक कर देना है Then continue application and then next पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा, जहाँ पर ये आपकी फैमिली इन्फॉर्मेशन मांगेंगे आपसे। सबसे पहले आपसे फादर की इन्फॉर्मेशन पूछ रहे हैं। सबसे पहले फादर का सरनेम आपको फिल करना है तो कर दीजिए, अदरवाइज डज not apply पे क्लिक कर देंगे। देन आपसे फादर का नेम पूछ रहे हैं तो आप यहाँ पर फादर का नेम भी फिल कर देंगे। Then date of birth, then आपसे पूछ रहे हैं is your father in the US, अगर आपके फादर यूएस में है तो आप येस पे सेलेक्ट कर लेंगे, अदरवाइज नो पर सेलेक्ट कर लेंगे। देन आपसे आपकी मदर की इन्फॉर्मेशन पूछ रहे हैं ये, सबसे पहले उनका surname, then name, then date of birth. Then आपसे वापस पूछ रहे हैं is your mother in the US, अगर आपकी मॉम यूएस में है तो आप येस पे सेलेक्ट कर लेंगे, अदरवाइज नो पर सेलेक्ट कर देंगे। देन फ्रेंड्स आपसे ये पूछ रहे हैं do you have any immediate relatives not including parents in the US, मतलब आपके पेरेंट्स को छोड़कर आपका कोई और रिलेटिव यूएस में है, अगर है तो आप येस, अदरवाइज नो पर सेलेक्ट कर लेंगे। देन आपको सेव पर क्लिक कर देना है, then continue application and then next पर क्लिक कर देना है। देन फ्रेंड्स आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर ही आपसे आपका ऑक्यूपेशन पूछेंगे, तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग ऑक्यूपेशन फिल कर लेंगे। मैं यहाँ पर एजुकेशन फिल कर देता हूँ। इसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है and then continue application and then next पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपसे आपका प्रीवियस वर्क पूछेंगे, तो सबसे पहले आपसे पूछ रहे हैं वर यू प्रीवियसली एम्प्लॉयड, अगर हाँ तो यस, अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे। देन आपसे पूछ रहे हैं have you attended any educational institution at a secondary level और अबव, अगर हाँ तो यस, अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर यस पे क्लिक कर देते हैं। देन आपको सेव पर क्लिक कर देना है, then continue application and then आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। देन आपसे ये आपके एडिशनल वर्क की इन्फॉर्मेशन पूछेंगे। इन सारे क्वेश्चन के आंसर आपको अकॉर्डिंगली फिल कर देने हैं। जैसे आपसे पूछ रहे हैं do you belong to a clan और ट्राइब, अगर हाँ तो यस, अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर नो पर क्लिक कर देते हैं। देन आपसे ये लैंग्वेज पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज भी फिल कर देंगे। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर इंग्लिश फिल कर देते हैं। अगर आपको और भी लैंग्वेज फिल करनी है तो आप यहाँ पर ऐड अनदर पे क्लिक कर देंगे। देन आपसे पूछ रहे हैं have you travel to any other country, अगर हाँ तो यस, अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे। सिमिलरली आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग फिल कर देने हैं। सारे क्वेश्चंस के आंसर फिल करने के बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है and then continue application and then next पर क्लिक कर देना है। अब आपके पास सिक्योरिटी एंड बैकग्राउंड का नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर ही आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे, ये क्वेश्चन आपको अपने अकॉर्डिंग फिल कर देने हैं। जैसे यहाँ पर ही आपसे पूछ रहे हैं आर यू और have you ever been a drug abuse और एडिक्ट, अगर हाँ तो यस, अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर सारे क्वेश्चंस के आंसर नो पर क्लिक कर रहे हैं, आप अपने अकॉर्डिंगली इनके आंसर फिल कर लेंगे। देन आपको सेव पर क्लिक कर देना है एंड कंटिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। देन नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। Then security and background part two का पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर भी आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इन सब क्वेश्चन के आपको आंसर यस या नो में फिल कर देने हैं अपने अकॉर्डिंगली। सारे क्वेश्चन के आंसर फिल करने के बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है, then continue application and then next पर क्लिक कर देना है। अब आपके पास पार्ट थ्री ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर भी आपको सारे क्वेश्चन के आंसर अपने अकॉर्डिंगली फिल कर देना है। देन आपको सेव पर क्लिक कर देना है and then continue application and then next पर क्लिक कर देना है। अब आपके पास सिक्योरिटी एंड बैकग्राउंड का पार्ट फोर पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर भी आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यहाँ पर भी आपको इन क्वेश्चन के आंसर अपने अकॉर्डिंगली यस या नो में फिल कर देने हैं। सारे क्वेश्चंस के आंसर करने के बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है, then continue application and then आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब आपके पास सिक्योरिटी एंड बैकग्राउंड पार्ट फाइव का पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर भी सिमिलरली आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, आपको इनके आंसर भी यस या नो में फिल कर देने हैं एंड then आपको सेव पर क्लिक कर देना है। Then continue application and next पर क्लिक कर देना है। अब आपके पास एक नया पेज ओपन कर आ जाएगा। यहाँ पर आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको दिखाएंगे जो भी आपने फिल करी है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन एडिट करनी है तो आप एडिट पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और एडिट कर देंगे, अदरवाइज आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। ऐसे ही आपको सारी इन्फॉर्मेशन एक एक कर कर रिव्यू कर लेनी है एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपके पास नया पेज ओपन होकर आ जाता है, साइन एंड सबमिट। इस पेज में आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, did anyone assist you in filling out this application. अगर आपको किसी ने हेल्प किया है इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने में तो आप यस अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे। हम यहाँ पर नो पर क्लिक कर लेते हैं। देन आपसे आपका पासपोर्ट डॉक्यूमेंट नंबर पूछ रहे हैं, वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है एंड देन ये कैप्चा यहाँ पर फिल करके साइन एंड सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। देन आपसे ये बोल रहे हैं you have successfully sign and submitted your application, you can not make any changes to your application at this point, please click next confirmation to complete the application process. मतलब अब आप अपनी एप्लीकेशन में कोई इन्फॉर्मेशन चेंज नहीं कर सकते। अब आपको सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करके अपना application process कंप्लीट कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके पास ये पेज ओपन होकर आ जाएगा। ये आपका कंफर्मेशन है। अगर आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो आपको print confirmation, print application and email confirmation के तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आप प्रिंट कंफर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इस पेज को प्रिंट करके रख लेना है। देन आप यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आपकी पूरी एप्लीकेशन दिख जाएगी, जो भी इन्फॉर्मेशन आपने फिल करी है इसको भी आपको प्रिंट करके रख लेना है। देन आपको ईमेल कंफर्मेशन पे क्लिक कर देना है। ईमेल कंफर्मेशन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर ही आपसे कह रहे हैं कि you have provided the following email address. आपने जो भी ईमेल फिल किया होगा वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अब आपसे पूछ रहे हैं do you want to send your confirmation to an additional email address, मतलब आपको कंफर्मेशन किसी और ईमेल पे सेंड करना है या इसी पे। अगर किसी और पे सेंड करना है तो आप यस अदरवाइज नो पर क्लिक कर देंगे एंड ईमेल कंफर्मेशन पे क्लिक कर देंगे। देन फ्रेंड्स आपके पास ये नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर ये आपको बता रहे हैं कि आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर सिंपली एग्जिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। आगे की प्रोसेस आपको ऑफलाइन करनी पड़ेगी, आपको एम्बेसी जाना पड़ेगा। एम्बेसी में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने पड़ेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको आपका पासपोर्ट लेके जाना पड़ेगा, चार फोटोग्राफ लेके जाने पड़ेंगे पासपोर्ट साइज, और ये जो आपने एप्लीकेशन अभी अभी प्रिंट करी है ये आपको प्रिंटेड एप्लीकेशन लेकर जानी पड़ेगी वहां पर। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड फ्रेंड्स मैं आपको फिर से बता दूं, इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके इजीली चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।